Hello guys, welcome to current affairs funda. दोस्तों, साल 2022 का पहला NOTIFICATION आ चुका है। आपको बता दूँ, ESIC ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। यहाँ पर UDC की POST निकाली गई हैं और साथ में स्टेट वाइज वैकेंसीज दोस्तों दी गई हैं। अलग अलग आरओ हैं, हर एक आरओ में वैकेंसीज जो है वो यहाँ पर निकाली गई हैं। आपको बता दूँ, E S I C dot N I C dot in के रिक्रूटमेंट सेक्शन में जाकर आप डिटेल देख सकते हैं। यहाँ पर हर एक आरओ का NOTIFICATION आया हुआ है। मैं आपको एज बताऊंगा, पैटर्न बताऊंगा, सारी चीज़ें बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें, जिससे आपको सैलरी कितनी है हर एक चीज़ यहाँ पर मिल पाए और पूरी इन्फॉर्मेशन इस NOTIFICATION की डिकोड करूंगा। सारे NOTIFICATION सेम है, केवल वैकेंसी थोड़ी सी अलग है हर एक अपने अपने आरओ में। तो आप देख लें, मैं आरओ पटना का यहाँ पर एग्जाम्पल ले रहा हूँ। ये आरओ पटना और यहाँ पर जो है UDC की जो टोटल वैकेंसी है वो 43 है, STENO की 16 है और MTS में 37 है। क्या एज है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो सारी चीज़ों की मैं यहाँ पर बात करूंगा और फॉर्म कैसे भरना है, कब तक फॉर्म भरना है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पता चलेंगी। तो पहले आप इतना सोचकर चलें कि ये जो है बेसिकली एक सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है ऑर्गेनाइजेशन है, तो ये जो जॉब है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आती है, जिसको हम बोलते हैं कर्मचारी राज्य बीमा निगम, मतलब श्रम एवं रोजगार मंत्रालय भारत सरकार के अंतर्गत ये विभाग आता है और यहाँ पर जो है वो वैकेंसीज दोस्तों निकाली गई हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर पे स्केल बताना चाहूँगा कि क्या है। देखो, UDC और STENO जो इनका पे लेवल है वो है 4, जिसमें 25,500 से लेकर 81,100 और यहाँ पर देख लें as per the seventh pay central commission, उसके हिसाब से आपकी सैलरी बनेगी। सैलरी अच्छी खासी है। आप यहाँ पर देख लें, UDC के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो क्या आपकी योग्यता होनी चाहिए, a degree of a recognise university और इक्विवेलेंट। केवल आपके पास में डिग्री है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Working knowledge of computer including use of office suites and databases, मतलब यहाँ पर एक आ जा रहा है कि जो कंप्यूटर की फंडामेंटल नॉलेज है वो आपके पास होनी चाहिए, तो आप यहाँ पर UDC के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये आप मानकर चलें किसी भी स्ट्रीम से आपने ग्रेजुएशन किया हो, इट डजेंट मैटर, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। STENO के लिए यहाँ पर ट्वेल्थ पास है या फिर इसके इक्विवेलेंट आप हो कहीं से। स्किल टेस्ट नॉर्म्स में जो है 10 मिनट का आपका होगा, 80 वर्ड पर मिनट में, तो ये हिंदी इंग्लिश का इन्होंने स्किल टेस्ट भी रखा है। MTS में मैट्रिकुलेशन या फिर इसके इक्विवेलेंट अगर आप हैं तो MTS के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट कितनी यहाँ पर रखी गई है तो वो चीज़ मैं आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ। देखो, एज लिमिट जो है वो UDC और STENO की है 18 से 27। ये थोड़ा सा एक जो है लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि यार 18 27 क्यों रखा है, इसमें 30 साल वाले अलग हो जाएंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं ये ऑफिसर लेवल की POST नहीं है, ठीक है। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट में ही हम कह सकते हैं कि जो बाबू वगैरह होते हैं उस तरीके का आप मानकर चलो। तो 18 से 27 जो है वो यहाँ पर रखा गया है। और जो क्लोजिंग डेट है, ठीक है, ये है 15 फरवरी 2022, ठीक है। तो मतलब ये लिखा है 18 से 27 साल as on the closing date for receipt of application that is fifteenth of Feb 2022। मतलब 15 फरवरी 2022 तक अगर आप कैलकुलेट कर लो, आपके 27 के अंदर में है, ठीक है, और 18 से ऊपर है, 18 18 से ऊपर, 27 से नीचे, ठीक है, तो एग्जैक्टली 27 साल एक दिन का कोई है तो वो फॉर्म को नहीं भर पाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा, ओके। और MTS के लिए 18 से 25 है, ये है। बाकी एस सी एस टी के लिए 5 साल रिलैक्सेशन है, ओबीसी के लिए 3 साल है, और पीडब्ल्यूडी के लिए जो है वो अलग-अलग फॉर्मेट में वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अच्छी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। पेपर में क्या-क्या चीज़ें पूछी जाती हैं वो यहाँ पर आपको डिस्कस करके शॉर्ट में बताना चाहूँगा। मैं आपको बता देता हूँ कि पेपर का लेवल कैसा आता है, कैसा एग्जाम होता है। तो दोस्तों एक आपका प्री होता है, इसके बाद आपका मेंस एग्जाम होता है। प्री में आप देख लें जो अपर डिवीजन क्लर्क है, इसमें चार चीज़ें होती हैं। एक आपका होता है general intelligence and reasoning, general awareness, quant और इंग्लिश सेक्शन, ठीक है। 25-25 क्वेश्चंस होते हैं, 50-50 नंबर के होते हैं, 100 क्वेश्चन 200 नंबर का पेपर, एक घंटे का टाइम दिया जाता है और हिंदी और इंग्लिश में पूरा आपका पेपर रहता है। अगर आप इस पेपर को टच करना चाहते हैं तो आप ये देख लें कि ये UDC जो ESIC UDC है, ये Oliveboard इसके मॉक वगैरह कंडक्ट कराता है और पेपर का लेवल कैसा है आप फ्री टेस्ट देकर देख सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप सभी को दिया है। कोई पेमेंट अभी नहीं करना है, आपको सिंपल साइन इन करना है और जाकर यहाँ पर मटेरियल देखना है और काफ़ी कुछ PDF अदर चीज़ें आपको इस प्लेटफॉर्म पर मिल जाएंगी। तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में आप सभी को दोस्तों दे रखा है। देखो यार, सीधी सी बात है कि इस एग्जाम को अगर आप टारगेट कर रहे हो तो आपको तैयारी अच्छी करनी पड़ेगी, क्योंकि हर एक रीजन के हिसाब से वैकेंसीज हैं। तो आप देख लो कि अगर 50 वैकेंसी के लिए आप फाइट कर रहे हो तो भाई साहब मेहनत अच्छी है, ठीक है। भले ही पूरे ऑल ओवर इंडिया में अलग-अलग आरओ में कितनी वैकेंसीज आई हों, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या रहेगा कि आपके स्टेट में कितनी वैकेंसीज हैं वहाँ जहाँ पर आप अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। और प्री केवल आपका क्वालिफाइंग इन नेचर होता है, मतलब आपको केवल क्वालिफाई करना है, इसके नंबर मेरिट लिस्ट में नहीं मार्क होंगे, ओके। और ये लिखा हुआ है कि रॉन्ग नंबर अगर करोगे तो वहाँ पर आपका निगेटिव जाएगा 1/4, और जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट होंगे फेज 2 के लिए वो वन इस टू टेन का होगा। मतलब अगर सपोज करो कहीं पर 100 वैकेंसीज हैं तो इनका 10 टाइम्स मतलब 1000 लोगों के लिए आगे मेंस के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। ये 10 टाइम जो है वैकेंसी के हिसाब से होगा, ओके। और मेंस में आपका वही general intelligence reasoning, general awareness, quant और इंग्लिश, यही आपका मेंस में भी रहता है। लेकिन मेंस में एक क्वेश्चन एक नंबर का होता है, यहाँ पर एक क्वेश्चन जो है वो 2 नंबर का होता है, ठीक है। ये फर्क प्रीलिम्स में है और मेंस में है। मेंस के नंबर आपकी मेरिट के हिसाब से जुड़ेंगे और ये आप ध्यान रखें कि मेंस के लिए अगर आप जाते हैं, ठीक है, फेज़ 2 है वो आपका फाइनल सिलेक्शन यहाँ पर डिसाइड करेगा। और ये लिखा है कि फेज़ 3 अगर जहाँ पर होता है तो वहाँ पर वन इस टू फाइव बुलाया जाएगा, जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं 5 टाइम्स के हिसाब से, ठीक है, ये है। तो बाकी phase 3 computer skill test में क्या-क्या चीज़ें हैं वो आप यहाँ पर देख लो।
ये आपका है यहाँ पर preparation of two power point slides दस मार्क्स का है। Typing matter of M S Word with formatting twenty का है। Preparation of table on M S Excel with the use of formulas ये ट्वेंटी का है। तो तीस नंबर में ये चीज़ें आपकी रहेंगी। यूट्यूब पर आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी, पावर पॉइंट स्लाइड्स वगैरह, फॉर्मेट कैसे करना है, एम एस एक्सेल कैसे पढ़ना है, तो ये आप दस दिन में सीख सकते हो, सब कुछ प्रैक्टिकल बेस्ड है। बाकी मेजर पार्ट आपका ये वाला है, तो आप इसे रिटर्न की अच्छी तैयारी करें और ये मटेरियल यहाँ पर मिल जाएगा ताकि इधर उधर जाना ना पड़े। E S I C U D C ये Oliveboard तैयारी कराता है, इसमें मॉक भी मिल जाएंगे और भी चीज़ें मिलेंगी। तो आगे हम फिर डिस्कस करेंगे और अच्छी अपॉर्चुनिटी है अभी के लिए, आइए तो फॉर्म भरो और अपनी तैयारी अच्छी करें। Thank you guys, have a good day to all of you once again.